अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आज मैं आपके साथ double bite pizza की रेसिपी शेयर कर रही हूँ, जो बहुत ही मुनफरिद तरीके से बनाएंगे हम और इसका टेस्ट बहुत ही करीमी और लाजवाब होगा। चलें हम बनाना स्टार्ट करते हैं। पिज़्ज़े की डो बनाने के लिए नीम गर्म दूध लिया है मैंने वन थर्ड कप। एक खाने वाला चम्मच भरकर मैंने चीनी का ले लिया है। चीनी हमारे पिज़्ज़ा फुलाने में मदद करती है, चीनी लाजमी ऐड किया करें। और दूध आपने इतना गर्म लेना है कि आपकी उंगली बर्दाश्त कर ले, इससे ज़्यादा गर्म ना हो। हाफ़ टी स्पून मैंने इसमें नमक का ऐड कर दिया है। एक चम्मच भरकर मैंने इसमें कुकिंग oil का ऐड कर दिया है। एक मैंने अंडा इसमें ऐड किया है, अंडे को फेंटा नहीं है मैंने, ऐसे ही डाल दिया है। 11 ग्राम मैंने yeast ली है, जो एक साशे होती है, एक चम्मच बनता है ये, वो मैंने इसमें डाल दिया है। इन सारी चीज़ों को हम अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे। ये मिक्स हो गई हैं। अब मैं इसको कवर करके रख दूंगी आठ से दस मिनट के लिए, ताकि हमारी yeast एक्टिव हो जाए। आठ मिनट गुजर चुके हैं, हमारी yeast एक्टिव हो गई है। ये देखिए इसके ऊपर बबल्स आ गए हैं कितने सारे। अगर yeast एक्टिव नहीं होगी तो आपके पिज़्ज़े की डो नहीं फूलेगी। अब एक बाउल ले लिया है मैंने, ज़रा बड़े साइज़ का बाउल लिएगा। तीन कप भरकर मैंने मैदे के ले लिए हैं। जो घर का नॉर्मली कप होता है वो भर कर लिया है मैंने। जो मिक्सचर हमने बना कर रखा था वो इसमें डाल देंगे और इसे नरम सा गूंद लेंगे। अगर ये मिक्सचर कम पड़ जाए तो थोड़ा सा नीम गर्म पानी ले लिएगा। ये देखें डो इतनी नरम होनी चाहिए। आपने इसको सख्त नहीं गूंदना है, नरम नरम ही गूंदना है। बाउल को मैंने ग्रीस कर लिया है तेल से। जो डो हमने बना कर रखी थी वो मैंने इसके अंदर रख दी है। इसके ऊपर भी थोड़ा सा तेल अप्लाई कर दिया है मैंने। अब मैं इसको कवर कर दूंगी। कवर करने के बाद इसको 40 से 60 मिनट तक किसी गर्म जगह पर रख दिएगा। आजकल तो गर्मियां हैं, किचन में ही रख दिएगा। जितनी देर में हमारी डो फूलती है उतनी देर में हम बाकी का सामान तैयार कर लेते हैं। एक पैन ले लिया है मैंने, चूल्हा जला लिया है मैंने इसके नीचे। फ्लेम आपने इसके नीचे मीडियम से लो रखनी है। दो चम्मच मैंने इसके अंदर भरकर कुकिंग oil के ऐड कर दिए हैं। Oil को हम हल्का सा गर्म कर लेंगे। अब एक चम्मच और एक चम्मच से ऊपर आधा चम्मच भरकर मैंने लहसुन अदरक का पेस्ट ले लिया है। एक से दो मिनट तक इसको सौते कर लिएगा कि इसका कलर चेंज हो जाए और कच्चापन निकल जाए। ये देखें दो मिनट हो चुके हैं, इसका कलर चेंज हो गया है। अब एक कप और एक कप से ऊपर आधा कप, डेढ़ कप मैंने चिकन का ले लिया है, बोनलेस लिया है और छोटे साइज़ की बोटियाँ की हैं, बड़े साइज़ की बोटियाँ नहीं हैं ये। चिकन को आपने इतनी देर पकाना है कि इसका पानी ड्राई हो जाए और ये सफ़ेद हो जाए। ये देखें सारा पानी इसका ड्राई हो गया है और सफ़ेद हो गया है ये बिल्कुल। अब बाकी के मसाले हम इसमें ऐड करना स्टार्ट करते हैं। रेड चिल्ली सॉस ले लिए है मैंने एक चम्मच और एक चम्मच से ऊपर आधा चम्मच भरकर। ब्लैक सॉस ली है मैंने एक चम्मच और एक चम्मच से ऊपर आधा चम्मच भरकर। सफ़ेद सिरका भी मैंने एक चम्मच और एक चम्मच से ऊपर आधा चम्मच, डेढ़ चम्मच लिया है, वो इसमें ऐड कर दिया है।
इसके बाद आपने ड्राई स्पाइसेस इसमें ऐड करने हैं, पहले ऐड नहीं करने हैं, नहीं तो जल जाएंगे। डेढ़ चम्मच भरकर paprika powder का मैंने ले लिया है, वो इसमें ऐड कर दिया है। pari pari seasoning masala ले लिया है मैंने, इसके दो चम्मच हम इसमें ऐड कर देंगे। बहुत ही ज़बरदस्त टेस्ट आएगा इसका इसके अंदर। ये दो चम्मच भरकर मैंने इसमें डाल दिए हैं। इस मसाले से पिज़्ज़े का बिल्कुल नया टेस्ट आएगा और बहुत ही लाजवाब होगा। हाफ़ टी स्पून मैंने इसमें नमक का ऐड कर दिया है। सारी चीज़ों को हम इसके अंदर मिक्स कर लेंगे और तीन से चार मिनट तक पका लेंगे। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ बेल आइकन के बटन को दबा दें ताकि मेरी नई आने वाली वीडियो सबसे पहले आपको मिले। और वीडियो को शेयर कर दिया करें और लाइक करना तो बिल्कुल भी मत भूला करें। ये चार मिनट हो गए हैं इसको पकते हुए। हमारा चिकन बिल्कुल रेडी है। फ्लेम हम बंद कर देंगे। ये देखें हमारी डो कितनी फूल गई है एक घंटे के बाद। कवर उतार लेंगे हम इसका। एक बार इसकी हवा निकाल दिएगा, दोबारा से इसको गूंद लिएगा कि सारे बबल्स इसके अंदर से निकल जाएं। मैंने मीडियम साइज़ की पिज़्ज़े की प्लेट ले ली है। इसको हम ग्रीस कर लेंगे पहले oil से अच्छे तरीके से। किसी ब्रश की मदद से कर लिएगा और चारों तरफ से करिएगा। ये देखें ग्रीस हो गई है। अब मैं एक बड़ा सा पेड़ा ले लूँगी। बहुत ज़्यादा मोटा पेड़ा आपने नहीं लेना है, इसकी लेयर हमने पतली ही रखनी है। और हाथ की मदद से दबाकर चारों तरफ इस तरह फैला दिएगा। साइडों से आपने किनारे भी मोटे नहीं करने हैं। एक कांटे की मदद से थोड़े से इसके ऊपर निशान लगा दिएगा। ये देखें इस तरीके से। अब मैं इसके ऊपर केचप डाल दूंगी। एक चम्मच इसके ऊपर केचप का डाल के चारों तरफ फैला दिएगा। ये देखें इस तरीके से। मैंने टमाटो सॉस नहीं ली है, केचप ही ली है। ये देखें चारों तरफ केचप लग गई है। दो घंटे पहले चीज़ को मैंने फ्रिज में से निकाल कर बाहर रख लिया था और उसे कद्दूकश कर लिया था। थोड़ी सी मैं इसके ऊपर चेडर चीज़ डाल दूंगी, जितनी आपको पसंद हो उतनी डाल दिएगा। अब मैंने मोज़रेला चीज़ ले ली है, इसे भी मैंने कश कर लिया है। चारों तरफ अच्छे तरीके से भरकर डाल दिएगा। अब एक और पेड़ा ले लिया है मैंने, इसकी भी हम बारीक सी रोटी बना लेंगे। हाथों की मदद से बड़ा कर लिएगा। जो पिज़्ज़ा हमने चीज़ के साथ रेडी करके रखा था इसके ऊपर हम इसे रख देंगे। इस तरह से चारों तरफ कवर कर दिएगा और हल्का सा प्रेस कर दिएगा। एक चम्मच केचप का मैं इसके ऊपर डाल दूंगी और इसे भी चारों तरफ फैला देंगे हम। चेडर चीज़ मैंने इसके ऊपर डाल दी है, आप इतनी डाल दिएगा जितनी आपको पसंद हो। जो चिकन हमने पका कर रखा था चारों तरफ इसके ऊपर फैला कर डाल देंगे हम।
ये देखें, चारों तरफ फैला दिया है मैंने अच्छे तरीके से। अब मोज़रेला चीज़ हम इसके ऊपर चारों तरफ फैला कर डाल देंगे। ये देखें, चारों तरफ मैंने फैलाकर मोज़रेला चीज़ डाल दी है। एक शिमला मिर्च लेकर मैंने बारीक बारीक इसको काट लिया है। इसके स्लाइस हम इसके ऊपर रख देंगे। थोड़े से स्लाइस चारों तरफ फैलाकर डाल दिएगा, या जितनी आपको पसंद हो। थोड़ा फासले से डालिएगा। ये देखें, सारे डाल दिए हैं मैंने। प्याज को मैंने मोटा मोटा गोल काट लिया है। इसके स्लाइस हम इसके ऊपर रख देंगे। जितनी प्याज आपको पसंद हो उतनी डाल दिएगा। अब ब्लैक ऑलिव्स ले लिए हैं मैंने, इसके स्लाइस में इसके ऊपर रख दूंगी। चारों तरफ फैलाकर अच्छे तरीके से डाल दिएगा। ये देखें कितना ज़बरदस्त लुक आ रहा है इसका। एक पतीली को कवर करके 20 मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पर मैंने प्री हीट कर लिया था। पतीली के दरमियान में मैंने स्टैंड रख दिया है। इसके ऊपर पिज़्ज़े की ट्रे रख दी है। अब हम इसको 12 से 14 मिनट तक कवर कर देंगे और फ्लेम इसके नीचे लो कर देंगे। ये देखें 14 मिनट गुजर चुके हैं, पिज़्ज़ा बिल्कुल रेडी है। हम इसे निकाल लेते हैं। हमारा पिज़्ज़ा बिल्कुल रेडी है। मैं आपको दिखा देती हूँ ये कितना चीज़ी बना है। ये देखें कितना चीज़ी है। दोनों लेयर्स इसकी अलग से नज़र आ रही हैं। मैं आपको दिखा देती हूँ कि इसकी दरमियान वाली लेयर कैसी है। ये देखें कितनी चीज़ी है और बिल्कुल पकी हुई है, कच्ची नहीं है। हम इसे टेस्ट कर लेते हैं कि इसका टेस्ट कैसा आया है। हम्म, बहुत ही मज़ेदार टेस्ट आया है इसका। ऊपर की लेयर का टेस्ट तो बहुत ही ज़बरदस्त है और जो नीचे की लेयर है वो बिल्कुल ही मुनफरिद और नया टेस्ट दे रही है। हमारा ज़बरदस्त सा double bite pizza आपके सामने है। ये देखें कितनी ज़बरदस्त लेयर आई है इसकी। इसका जायका बहुत ही मुनफरिद होगा। इस रेसिपी को घर पर ट्राई करिएगा और कमेंट करके बताइएगा ये रेसिपी आपको कैसी लगी।